ओम शांति। आपका प्रश्न है, मेरे पति ने आत्महत्या करके मुझे अकेला छोड़ा, क्या मैंने भी ऐसे किया था? ये कोई जरूरी नहीं है, ऐसा हो भी सकता है, ऐसा नहीं भी हो सकता। परंतु अकेला छोड़ना या अकेला ना छोड़ना ये पार्ट है। मेन बात है कि आपका उस आत्मा के साथ, चाहे वो पति हो, चाहे वो पत्नी हो, चाहे वो पिता हो, चाहे वो माता हो, चाहे वो बच्चा हो, चाहे कोई भी रिश्ता हो, आपने उस आत्मा के साथ जितना समय रहना है, जितना समय का उस आत्मा के साथ आपका पार्ट है, उससे एक सेकंड पहले या एक सेकंड लेट ना मिल सकते हैं, ना अलग हो सकते, ना एक सेकंड कम ना एक सेकंड ज्यादा रुक सकते। अब इसमें अलग होने के लिए ये कोई जरूरी नहीं कि वो आत्महत्या करे या आप आत्महत्या करो, या कोई भी कारण हो सकता है। किसी भी कारण डाउट हो जाए, तलाक हो जाएगा, अलग हो जाएंगे। अब इसमें गलती कहीं भी हम ढूंढ नहीं सकते, इसको हम बहाना कहेंगे। किसी ना किसी प्रकार से कोई भी बात का बहाना बनेगा, तो यह आत्महत्या करना भी एक बहाना है। वैसे भी अलग हो सकते हैं। वो नौकरी करने के लिए विदेश में चला गया, वापस आया ही नहीं, तो भी अलग हो गए। किसी भी प्रकार का गलतफहमी हो गई है या कुछ ऐसी गलती हो गई है जिसके कारण आपने उसे छोड़ दिया या उसने आपको छोड़ दिया, तो भी अकेले रहना है।
आपका भी अपना कार्मिक अकाउंट है, क्योंकि वो जाए तो परिवार के दूसरे लोग भी आपकी मदद करने को आगे आए, मदद करने के लिए भी आ सकते हैं, आपसे कोई बदला लेने के लिए भी आ सकते हैं, क्योंकि वो आपका अपना कार्मिक अकाउंट है। उनके साथ आपका कार्मिक अकाउंट बराबर हुआ, वो चले गए। अब आपका कार्मिक अकाउंट जिन जिन आत्माओं के साथ है तो वो आत्माएं आपके जीवन में आएंगे। हो सकता है कि दूसरा विवाह हो, अब यदि वो बैठे रहते तो आपका दूसरा विवाह कैसे होता? दूसरे व्यक्ति के साथ आपका हिसाब किताब बराबर कैसे होता? परिवार वाले कैसे आपके प्रति बढ़कर सहयोग करने के लिए आते? तो ये बहुत अच्छी तरह से याद रखना है, ये ड्रामा बिल्कुल एक्यूरेट है। हर आत्मा एक्यूरेट अपना पार्ट बजा रही है। जितना समय जिस आत्मा ने जहां रहना है, जिस प्रकार से रहना है, वो वहां उस प्रकार से रहेगी और वहां से पार्ट खत्म हुआ तो उसने अलग हो जाना है। जिसके साथ हमारा हिसाब किताब है वो चाहे अजनबी में आकर के मिले, सुख देना है सुख दे, दुख देना है दुख दे। और जिसके साथ हिसाब किताब नहीं है, चाहे उसके साथ कितना भी बड़ा रिश्ता हो, कितना भी नजदीक का रिश्ता हो, वो पास से गुजर जाएगा। आप उसे नहीं देखेंगे, वो आपको नहीं देखेगा। देखना भी हमारा हिसाब किताब है। चाहे आपको उसी की जरूरत हो उस समय, परंतु उस समय उसने आपको नहीं मिलना, वो आपके साइड से निकल जाएगा। और आप चाहे उसे फोन मिलाते रहें, चाहे आप उसे किसी प्रकार से भी ढूंढने, ढूंढने की कोशिश करें, प्राप्त करने की कोशिश करें, परंतु उसने आपकी हेल्प नहीं करनी तो वो मिलेगा ही नहीं। और बाद में पता चलेगा कि मैं भी तो वहीं पर था।
परंतु उसने उस समय आपका सहयोगी नहीं बनना था या आपने उनका सहयोगी नहीं बनना था, कुछ भी, कुछ भी कारण हो, परंतु जैसा होना था वैसा हुआ। तो इसलिए कार्मिक अकाउंट आपका इतना ही था। ये जरूरी नहीं है कि वो आत्महत्या करे, आपने आत्महत्या की थी, अलग होना है तो एक्यूरेट टाइम पर अलग होना है, आगे पीछे अलग नहीं हो सकते। एक सेकंड फालतू और एक सेकंड कम साथ नहीं रह सकते। और अच्छी तरह से समझना हो तो अपने समीप के किसी भी प्रजापिता ब्रह्मा कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय से संपर्क करें और यदि कोई प्रश्न है तो nine two one three one zero six nine eight six पर केवल टेलीग्राम करें, nine six five zero six nine double two seven zero पर केवल व्हाट्सएप करें, फोन नहीं। ओम शांति।